गाइस आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं ponds Moisturising Lotion का। इस वीडियो में आपको बताऊंगा इस लोशन को यूज़ करने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं और आपको इस लोशन को कब और किस तरीके से यूज़ करना चाहिए। आज इस ponds Moisturising Lotion के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गाइज आप देख सकते हैं मेरे पास आज ponds Moisturising Lotion है और सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसमें इन्होंने क्या क्या मेंशन कर रखा है। गाइज आप देख सकते हैं इस पर लिखा हुआ है Pond's triple vitamin silky smooth skin moisturising lotion vitamin B three E and C. And guys बात करें इस लोशन के प्राइस और क्वांटिटी की तो ये मेरे पास हंड्रेड एम एल का पैक है और ये मुझे मिला है नाइन्टी नाइन रुपीज़ में।
गाइस अब बात कर लेते हैं इस Pond's triple vitamin moisturising lotion के बेनिफिट्स की। ये लोशन स्किन को डीपली बहुत ही अच्छे से अंदर तक नरिश करता है और स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लो देने में भी हेल्प करता है। गाइस विंटर्स में स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है और स्किन काफ़ी ज़्यादा डल भी पड़ जाती है, लेकिन गाइस अगर आप विंटर्स में इस मॉइस्चराइजिंग लोशन को यूज़ करते हो तो ये लोशन आपकी स्किन को 24 आवर्स तक मॉइस्चराइज रखेगा और आपकी स्किन से डलनेस को ख़त्म कर आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लो देने में भी हेल्प करेगा और इसके रेगुलर यूज़ से ये आपकी स्किन को सिल्की और स्मूथ भी बनाएगा।
गाइस क्या होता है कि बहुत से मॉइस्चराइजिंग लोशन को यूज़ करने के बाद स्किन काफ़ी ज़्यादा डल नज़र आने लगती है। वो स्किन को मॉइस्चराइज तो कर देते हैं लेकिन स्किन को ग्लो नहीं दे पाते हैं। लेकिन गाइस मुझे ponds Moisturising Lotion की यही अच्छी बात लगती है, ये लोशन स्किन को मॉइस्चराइज करने के साथ साथ स्किन को ग्लो देने में भी हेल्प करता है। और इस ponds Moisturising Lotion की एक अच्छी बात ये भी है, ये नॉन स्टिकी भी होता है।
इस
Pond's triple vitamin moisturising lotion को यूज़ करने के बाद स्किन चिपचिपी सी भी फील नहीं होती है। अब बात आती है कि इस लोशन को किस स्किन टाइप को यूज़ करना चाहिए। गाइस अगर आपकी काफ़ी ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आप इस लोशन को यूज़ कर सकते हो, और अगर आपकी नॉर्मल स्किन है लेकिन विंटर्स में काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है तो इस कंडीशन में भी आप इस ponds Moisturising Lotion को यूज़ कर सकते हो। लेकिन गाइस अगर आपकी ऑलरेडी ऑयली स्किन है तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि आपको इस मॉइस्चराइजिंग लोशन को यूज़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो इस लोशन को यूज़ करने से आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
गाइस अब बात कर लेते हैं कि क्या इस ponds Moisturising Lotion को यूज़ करने से इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस लोशन को काफ़ी लंबे समय से यूज़ कर रहा हूं और मुझे इस लोशन के कुछ भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिले हैं। तो चलिए गाइस अब मैं आपको इस लोशन का टेक्सचर भी दिखा देता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हैं इस लोशन का टेक्सचर वाइट कलर का होता है और अब मैं आपको इसे अपने हैंड पे भी लगा के दिखा देता हूँ। गाइस आप देख सकते हैं ये लोशन स्किन में एब्जॉर्ब होने में थोड़ा टाइम लेता है और आप देख सकते हैं मैंने इस लोशन को अपने हैंड पे अच्छे तरीके से लगा लिया है और इस लोशन को लगाने के बाद मेरे हैंड से ड्राइनेस बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है।
है।
गाइस अब बात कर लेते हैं कि ponds Moisturising Lotion को कब और किस तरीके से यूज़ करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि इस पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि इस लोशन को एवरीडे दो टाइम यूज़ करना चाहिए, लेकिन गाइस मैं इस लोशन को केवल एक टाइम यूज़ करता हूं और इस लोशन को एक टाइम यूज़ करने के बाद ही मुझे इस लोशन का काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। लेकिन गाइस अगर आपकी काफ़ी ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आपको इस लोशन को एवरीडे दो टाइम यूज़ करना चाहिए, तभी आपको इस लोशन का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।